WALTAIR Veerayya Telugu movie समीक्षा। Waltair Veerayya 2023 की भारतीय तेलुगु भाषा की एक्शन फिल्म है, जो Bobby कोली द्वारा निर्देशित और Mythri Movie Makers द्वारा निर्मित है। फिल्म में Chiranjeevi मुख्य किरदार में हैं। उनके साथ Ravi Teja, Shruti Haasan, Catherine Tresa, Prakash Raj, Bobby Simha, Rajendra Prasad और Vennela Kishore हैं। साउंड ट्रैक की रचना Devi Sri Prasad द्वारा की गई थी, छायांकन आर्थर ए विल्सन द्वारा और संपादन निरंजन देवरामने द्वारा किया गया था। Waltair Veerayya को 13 जनवरी 2023 को संक्रांति सप्ताहांत के अवसर पर रिलीज किया गया था और इसे आलोचकों से सकारात्मक समीक्षा मिली। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर व्यावसायिक रूप से सफल रही। इस प्रकार यह 2023 की तीसरी सबसे अधिक कमाई करने वाली तेलुगु फिल्म बन गई। विजाग के एक कुख्यात मछुआरे और तस्कर Waltair Veerayya को एक अदालती मामला लड़ने के लिए पैसे की जरूरत है। सीआई सीतापति उनसे संपर्क करते हैं, जो उन्हें एक कुख्यात ड्रग माफिया सोलोमन सीजर के बारे में बताते हैं, जो कई पुलिस अधिकारियों की हत्या करने के बाद रॉ की हिरासत से भाग गया था। सीतापति, जो सोलोमन की हिरासत के लिए जिम्मेदार था, को सेवा से निलंबित कर दिया गया। वह Veerayya से धन उपलब्ध कराने के बदले में सोलोमन को मलेशिया से भारत प्रत्यर्पित करने के लिए कहता है। Veerayya इस सौदे को स्वीकार कर लेता है और अपने दोस्तों और सीतापति के बहनोई के साथ मलेशिया की यात्रा करता है। वे सोलोमन के स्वामित्व वाले एक होटल में रुकते हैं और उसके अपहरण की साजिश रचते हैं। हालांकि Veerayya मौका चूक जाता है क्योंकि वह डॉक्टर नित्या और उसकी बेटी वैष्णवी को देखकर दंग रह जाता है, जहां नित्या गुस्से में वैष्णवी को Veerayya से दूर ले जाती है। सीतापति के बहनोई अधीर हो जाते हैं और सीतापति को Veerayya की जानकारी के बिना सुलेमान का पीछा करने के लिए प्रेरित करते हैं, लेकिन सुलेमान द्वारा पकड़े जाने के लिए Veerayya उस स्थान पर पहुंचती है और सोलोमन को यह विश्वास दिलाती है कि वे उसके साथ नशीली दवाओं का सौदा करना चाहते हैं, इसलिए दिन बच जाता है। बाद में Veerayya को सोलोमन ने अपनी निजी पार्टी में आमंत्रित किया, जहां नकाबपोश हत्यारों का एक समूह सोलोमन को पकड़ने का प्रयास करता है, लेकिन Veerayya उनकी योजनाओं को विफल कर देता है, जिसे बाद में पता चलता है कि वे होटल के कर्मचारी हैं।
वे खुद को अतिथि के नेतृत्व में रॉ एजेंट के रूप में प्रकट करते हैं। सुलेमान वीरैया के प्रति अपनी प्रशंसा व्यक्त करता है और उसकी जान बचाने के बदले में उससे कुछ भी मांगने की पेशकश करता है। वीरैया उसे भारत वापस आने के लिए कहता है और सोलोमन सहमत हो जाता है, लेकिन जल्द ही उन्हें उनकी चाल के बारे में पता चल जाता है और उनका भंडाफोड़ हो जाता है। जैसे ही सोलोमन ने वीडियो कॉन्फ्रेंस में अपने बड़े भाई माइकल सीजर के साथ जानकारी के लिए अतिथि पर हमला किया, वीरैया ने जवाबी कार्रवाई की और खुलासा किया कि माइकल उसका अंतिम लक्ष्य था। वीरैया ने बटू गुफाओं में सार्वजनिक मेले में सोलोमन को मार डाला, जहां असहाय माइकल सब कुछ देखता है। अतीत चार साल पहले माइकल काला नामक मछुआरे के भेष में वीरैया के दोस्त और विश्वासपात्र के रूप में कार्य करता है। वीरैया की जानकारी के बिना माइकल उसकी बर्फ फैक्ट्री से कोकीन की आपूर्ति करता है। नवनियुक्त एसीपी विक्रम सागर, जो वीरैया का सौतेला भाई भी है, विजाग पहुंचता है और ड्रग सिंडिकेट पर कार्रवाई शुरू करता है। अपने बचपन के दौरान वीरैया, जो चक्कर से पीड़ित थी, ने गलती से सागर को एक पेड़ से गिरा दिया। तब से भाई अलग अलग बड़े हुए। हालांकि सागर के मन में वीरैया के प्रति नफरत पैदा हो गई, लेकिन वीरैया हमेशा उससे प्यार करती थी। सागर ने भी निथ्या से खुशी खुशी शादी कर ली है और उनकी एक बेटी वैष्णवी है। सागर वीरैया के इलाके में ड्रग्स की उत्पत्ति का पता लगाता है, लेकिन माइकल उसे छुपाने में कामयाब रहता है। एक दिन बर्फ फैक्ट्री गलती से एक स्कूल में बर्फ में लपेटकर कोकीन की आपूर्ति कर देती है, जिसके परिणामस्वरूप कोकीन के कारण निर्जलीकरण के कारण 25 बच्चों की मौत हो जाती है। माइकल बाद में वीरैया को फंसाता है और मलेशिया भागने की योजना बनाता है। वीरैया को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया, जिसने जनता के गुस्से को शांत करने के लिए उसे मुठभेड़ में मारने का फैसला किया। सागर, जो मानता है कि वीरैया निर्दोष है, माइकल को लुभाने के लिए जब्त की गई दवाएं लूट लेता है। वह वीरैया के स्थान पर माइकल को पकड़ने के लिए गुप्त रूप से नियोजित मुठभेड़ शूटिंग स्थल पर पहुंचता है। हालांकि जेसीपी, जो सागर का वरिष्ठ अधिकारी भी है, माइकल के साथ मिला हुआ है और माइकल के लोगों ने सागर को चाकू मार दिया। वीरैया के आते ही माइकल भागने में सफल हो जाता है, लेकिन इससे पहले कि वह उसे अपना असली चेहरा दिखाए।
Veerayya गंभीर रूप से घायल सागर को अस्पताल ले जाने की कोशिश करता है, लेकिन सागर रास्ते में ही दम तोड़ देता है, जिससे पता चलता है कि उसके मन में हमेशा उसके लिए स्नेह था, लेकिन ड्रग सिंडिकेट पर कार्रवाई के कारण वह इसे सार्वजनिक रूप से व्यक्त नहीं कर सका। Veerayya को पुलिस ने रोका और ले गई। सागर को राजकीय सम्मान से वंचित कर दिया गया और पुलिस ने उसे देशद्रोही करार दिया। दुखी होकर Veerayya अदालत में अपनी गवाही के लिए माइकल को भारत प्रत्यर्पित करने का फैसला करता है, इससे पहले कि सीतापति उसे रास्ता दिखाए। वर्तमान Veerayya ने माइकल को उसके ड्रग पार्टनर के खिलाफ खड़ा कर दिया है और उसके ऑपरेशन बेस को उड़ा दिया है। प्रतिद्वंद्वी गिरोह माइकल को मारने का प्रयास करता है, जहां वह अपने जीवन के बदले में Veerayya के साथ भारत आने और अदालत में गवाही देने के लिए सहमत हो जाता है। अतिथि की मदद से Veerayya माइकल को वापस भारत ले आती है। माइकल की गवाही के बाद अदालत ने सागर की वीरता को मान्यता दी और उसे राजकीय सम्मान दिया, साथ ही Veerayya को उसके आरोपों से बरी कर दिया। बच्चों की मौत का बदला लेने की सागर की आखिरी इच्छा को पूरा करने के लिए Veerayya ने अदालत कक्ष में माइकल का सिर काट दिया।